इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Geecal Sachet में मुख्य घटक के रूप में कोलेकैल्सीफेरॉल होता है, जो एक वसा में घुलनशील विटामिन है जो आपके शरीर को कैल्शियम और फास्फोरस को अवशोषित करने में मदद करता है। हड्डियों के निर्माण और उन्हें मजबूत बनाए रखने के लिए विटामिन डी, कैल्शियम और फास्फोरस की सही मात्रा होना महत्वपूर्ण है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये हड्डी संबंधी विकारों यानी कि जैसे रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया को प्रबंधित करने और रोकने में मदद करता है। दो, जब त्वचा सूर्य के प्रकाश के संपर्क में आती है तो शरीर में विटामिन डी बनता है। तीन, कैल्शियम के साथ विटामिन डी का उपयोग हड्डियों के नुकसान यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस को प्रबंधित करने या रोकने के लिए किया जाता है। चार, कुछ विकारों यानी कि जैसे हाइपोपैराथायरॉयडिज्म, स्यूडोहाइपोपैराथायरॉयडिज्म और पारिवारिक हाइपोफॉस्फेटेमिया के कारण कैल्शियम या फॉस्फेट के निम्न स्तर को प्रबंधित करने के लिए अन्य दवाओं के साथ विटामिन डी का भी उपयोग किया जाता है। पाँच, इसका उपयोग गुर्दे की बीमारी में कैल्शियम के स्तर को सामान्य रखने और हड्डियों के सामान्य विकास के लिए किया जा सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।